हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक और चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, बहुत सारे ब्रेकिंग न्यूज़ है, बट इसमें से हम कह सकते हैं वन ऑफ द, हम कह सकते हैं ये बेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। मतलब हम कह सकते हैं कि, अ, डेली बेसिस के ऊपर कुछ ना कुछ यहाँ पे होता रहता है, बट शायद से हम कह सकते हैं कि भारत में अभी ये जो डील हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, एग्रीमेंट होते हुए देखने को मिल रहा है कि इस एग्रीमेंट के बाद अभी ये कंपनी शायद से भारत में ऐसा काम करने वाली पहली कंपनी यहाँ पे बनने वाली है, राइट। तो डेफिनेटली हम लोग को ये चीज़ें पता होनी चाहिए, तो इसीलिए ये सारी चीज़ों को मैं कवर करता हूँ। आपको पता है जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ उसका जो उद्देश्य रहता है, ये कोई आपको रिकमेंडेशन देने का उद्देश्य नहीं होता है, सिर्फ आपको बताने के लिए कि मार्केट में क्या चीज़ें यहाँ पे चल रही है। नो डाउट इसके लिए कौन से स्टॉक को फ़ायदा होगा, इसमें रिस्क क्या है, रिवॉर्ड क्या है, सारी चीज़ों को यहाँ पे मैं कवर करने वाला हूँ। तो दोस्तों जिस सेक्टर की हम लोग बात करें वो है केमिकल सेक्टर। अभी केमिकल सेक्टर तो आपको पता ही है कितना बड़ा वास्ट सेक्टर है। अभी ये जो कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ ये खुद वो केमिकल सेक्टर में काम करती है, बहुत ही छोटे साइज़ की कंपनी है। एंड इसका अगर हम लोग योगदान की बात करें, केमिकल में अलग-अलग सेक्टर में काम करती है, बट ये कंपनी का योगदान फार्मा सेक्टर में हम लोग को देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ एग्रो केमिकल में ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाती है, इंजीनियरिंग में काम करते हुए देखने को मिल जाती है। पर दोस्तों अभी ये कंपनी एक नए सेगमेंट में एंटर करते हुए देखने को मिलने वाली है, और वो कौन सा सेक्टर है, अगर बड़े सेक्टर की बात करें तो दोस्तों वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल वाला सेक्टर। अभी ये इलेक्ट्रिक व्हीकल आपने पहले वाले वीडियो में भी देखा होगा, नाम सुना होगा। अभी वापस सेकंड वीडियो में इसी से रिलेटेड हम लोग को बातें देखने को मिल रही है। इससे क्या पता चलता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल सेक्टर को लेकर हम लोग को एक पॉजिटिव डेवलपमेंट देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। जैसे कि वीडियो की शुरुआत में मैंने आप लोगों को बताया कि ये केमिकल सेक्टर की कंपनी है। सो केमिकल कंपनी का इलेक्ट्रिक व्हीकल में क्या काम, तो दोस्तों एक बहुत बड़ा कंपोनेंट इलेक्ट्रिक व्हीकल में हम लोग को देखने को मिल जाता है, एंड वो है लिथियम आयन बैटरीज। यस दोस्तों, अगर हम लोग बैटरीज की बात करें तो आपको पता ही है, लिथियम सेल्स की बात करें तो केमिकल कंपनीज का योगदान हम लोग को इन्हीं में देखने को मिल जाता है। इनफैक्ट आपको पता ही है कि, अ, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल, जो कार देखने को मिल जाता है, उसमें से सबसे बड़ा कंपोनेंट अगर कोई है इलेक्ट्रिक व्हीकल का तो वो बैटरी का ही देखने को मिल जाता है। इनफैक्ट ये भी बोला जाता है कि आप बैटरी को सस्ता कर दो, इलेक्ट्रिक व्हीकल के जो दाम है वो और भी सस्ते हो जाएंगे, राइट। इसीलिए कंपनी अलग-अलग पी एल एस स्कीम्स भी यहाँ पे निक-, अ, गवर्नमेंट पी एल एस स्कीम्स यहाँ पे कंपनीज को देती रहती है। सो ये जो कंपनी है दोस्तों, जो पहले फार्मा में काम करती थी, एग्रोकेमिकल में काम करती थी, इंजीनियरिंग में उनका योगदान रहता था, अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिथियम आयन बैटरीज में भी उनका योगदान रहने वाला है। एंड कंपनी का नाम है नियोजन केमिकल। यस दोस्तों, नियोजन केमिकल की अगर हम लोग बात करें तो 1400 पे स्टॉक देखने को मिल रहा है, जिसका 5 साल का डेटा अगर आप देखोगे तो 436% की रिटर्न्स फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। And point to be noted कि 436% के रिटर्न्स कब से, टॉप लेवल से कंपनी अच्छी खासी हम लोग को 10 15 20% गिरने के बावजूद ये रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, राइट। वैसे तो हम लोग कोई ये डेटा देखकर डिसीजन नहीं लेते कि किसी स्टॉक में जाना है या नहीं जाना है, बट हम कह सकते हैं कि ये रिस्की टाइप की कंपनी है, micro cap small cap type की ये कंपनी है।
सो, आज ही के दिन की बात करें दोस्तों तो बीच में खबर यहाँ पे आई थी कि कंपनी मार्केट क्लोज हो जाने के बाद साढ़े तीन बजे के बाद यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस लेने वाली है। किस चीज़ के लिए? कि कंपनी एक बहुत ही बड़ा एग्रीमेंट करने वाली है। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की अगर हम लोग बात करें, एक जापानीज कंपनी के साथ एग्रीमेंट करने वाली ऐसी बहुत बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पे चल रही थी, राइट। एंड इसी उम्मीद के चलते आज ये स्टॉक हम लोग को लगभग चार परसेंट के आसपास भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा था। सो चलिए उसी खबर को अभी हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि बाजार क्लोज हो जाने के बाद इससे रिलेटेड जितना भी डेटा है वो ऑफिशियली अभी हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो, ये देखिए नियोजन केमिकल की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने बताया जो कॉन्फ्रेंस कॉल था, राइट, इन्वेस्टर से रिलेटेड कोई डिस्कशन यहाँ पे करना है तो आज ही के दिन साढ़े पाँच बजे का टाइम उन्होंने यहाँ पे रखा था। बाकी की सारी डिटेल्स उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड की थी। सो अभी आ जाते हैं सेकंड पीडीएफ के ऊपर एंड ये इंपॉर्टेंट पीडीएफ है, राइट। इस पीडीएफ की अगर हम लोग बात करें, इसमें पूरा डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है एंड आप चेक कर सकते हो। सब्जेक्ट देखिए इस पीडीएफ का क्या है कि intimation of technology licence agreement, right. जो मतलब खबरें यहाँ पे चल रही थी ना कि लाइसेंस एग्रीमेंट, इसी से रिलेटेड एग्रीमेंट होने वाला है, डील होने वाला है। सो यही खबर हम लोग को अभी देखने को यहाँ पे मिल रही है। तारीख भी देखोगे तो आज ही की टेंथ अप्रैल हम लोग को देखने को मिल रही है एंड बाजार क्लोज होते होते ही हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली है। सो आप चेक कर सकते हो कि ये कंपनी अभी एक बहुत बड़ा एग्रीमेंट डील करते हुए देखने को मिल रही है, तो किसके साथ डील कर रहा है, तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों मित्सुबिशी तो नाम आप लोगों ने सुना होगा, यस, बहुत बड़ा जापानीज कॉन्ग्लोमरेट है, राइट। बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर में ये मित्सुबिशी हम लोग को काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो इसी से रिलेटेड इस कंपनी का हम लोग को ये बिजनेस डील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, राइट। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो आप चेक कर सकते हो कि एरिया ऑफ एग्रीमेंट मतलब कौन से सेक्टर से रिलेटेड काम है, तो आप देख सकते हैं जो लिथियम आयन सेल्स जो रहता है उससे रिलेटेड ये कंपनी काम यहाँ पे करने वाली है, राइट। मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड ही इनका बिजनेस हम लोग को देखने को मिलने वाला है, क्योंकि इंडिया में इसका डिमांड बढ़ते ही जा रहा है एंड इंडिया में ही वो इसको यहाँ पे मैन्युफैक्चर यहाँ पे करना चाहते हैं। तो यही चीज़ फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो थोड़ा सा मैं और नीचे यहाँ पे आना चाहूँगा तो आप लोगों को देखने को मिल सकता है कि आखिरी का लास्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है, इससे क्या आउटकम ओवरऑल हम लोग को निकलते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो जो एग्रीमेंट हम लोग को नियोजन केमिकल ने मित्सुबिशी के साथ यहाँ पे किया है, तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इलेक्ट्रिक व्हीकल में इसका योगदान यहाँ पे रहने वाला है। एंड कंपनीज ने देखिए यहाँ पे क्या बताया है कि ये सब कुछ होने के बाद, मतलब देख सकते हैं कि इंडिया में अगर हम लोग बात करें ना दोस्तों, तो लिथियम आयन बैटरीज को मैन्युफैक्चर करने के लिए, बनाने के लिए बहुत सारे कंपोनेंट्स की जरूरत रहती है। उसी में ही लिथियम आयन सेल्स की बात करें तो one of the important component है। एंड अभी तक अगर देखा गया दोस्तों तो ये सारी चीज़ें बाहर से मतलब इंपोर्ट करवानी पड़ती थी। सो डेफिनेटली ये जो एग्रीमेंट, ये जो अरेंजमेंट हम लोग को नियोजन केमिकल ने यहाँ पे किया है, इसके बाद आप देख सकते हैं ये भारत की पहली कंपनी हम लोग को बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है जो इस प्रकार की ग्लोबल टेक्नोलॉजी में हम लोग को आगे काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। एंड इस एग्रीमेंट के बाद कंपनी एक्सपेक्ट करती है, आप देख सकते हो, this will allow Neogen to further enhance confidence of a Indian customer. मतलब आपको मैं बताना चाहूँगा इंडिया के ऐसे बहुत सारे प्लेयर है जो कि ये सारी चीज़ें क्या करते हैं, बाहर से मंगवाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ ओला इलेक्ट्रिकल्स है या फिर एक्साइड की अगर मैं बात करूँ, राइट, ये इन्हीं सेक्टर में है, इनको इन चीज़ों की ज़रूरत होती है, बट इंडिया में कोई मैन्युफैक्चर ही नहीं करता था, राइट। बट अभी नियोजन केमिकल मित्सुबिशी के साथ मिलकर ये काम इंडिया में ही करने वाले हैं। सो, सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ओला इलेक्ट्रिकल, एक्साइड की बात करें, एमरॉन की अगर हम लोग बात करें तो ये कंपनीज बाहर से ये सारी चीज़ें मंगवाती थी, तो शायद से हम कह सकते हैं कि मतलब पॉसिबिलिटी है कि नियोजन केमिकल के ये क्या हो सकते हैं, ये बड़े क्लाइंट्स यहाँ पे बन सकते हैं, राइट, क्योंकि इस सेक्टर में अभी ये कंपनी हम लोग को एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इसीलिए अगर आप इंटरेस्टेड हो दोस्तों तो नियोजन केमिकल इस कंपनी को क्या कर सकते हो आप, ज़रूर चाहो तो रडार के ऊपर रख सकते हो, ज़रूर चाहो तो इनको स्टडी कर सकते हो। अभी इस कंपनी की मैं बात करूँ तो ये देखिए, ये जो ऑलरेडी मैं चीज़ें आपको बोल चुका था, राइट, तो आप यहाँ बहुत सारे लोगों के ये कमेंट भी आते हैं, सर ये सारी चीज़ें हम लोगों को कौन से वेबसाइट के ऊपर मिलेगी? अरे किसी वेबसाइट के ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं है, जो भी कंपनी को आपको स्टडी करना है ना उसी वेबसाइट के ऊपर चले जाओ, राइट। ABCD नाम की कोई कंपनी है तो उस कंपनी की वेबसाइट रहेगी ऑफिशियल, जाओ उसी के ऊपर सारा डेटा मिलेगा। कोई भी जो दूस-, दूसरी कंपनी होती है, जैसे कि मान लो मेरा अगर कोई, अ, वेबसाइट होता है smkc करके, ठीक है, उस वेबसाइट के ऊपर अगर मुझे नियोजन केमिकल के बारे में अगर कुछ लिखना है, ब्लॉग करना है, तो मैं क्या करूँगा, ऑब्वियसली इन्हीं के वेबसाइट के ऊपर जाके जो डेटा रहेगा वही तो मैं आपको कॉपी पेस्ट करके बता दूंगा। तो जो भी जहाँ पे भी आप लोगों को पढ़ना है किसी भी कंपनी के बारे में, तो उन कंपनी की वेबसाइट, एनुअल रिपोर्ट्स को स्टडी कीजिए, वहीं से सब कुछ डेटा मिल जाएगा। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं फार्मा में इनका 54% का योगदान था, एग्रोकेम में 25%, इंजीनियरिंग में 18%, अब ये इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो बैटरी का लिथियम आयन सेल रहता है उसमें भी अभी हम लोग को कंपनी एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो बहुत अच्छी बात है, शुरुआत यहाँ पे हम लोग को होते हुए देखने को मिली है। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो देखिए कंपनी ने उनके क्लाइंट्स भी यहाँ पे बताए हुए, अभी फार्मा वाली कंपनी है तो सन फार्मा, डिवीज लैब जैसे बड़े-बड़े नाम आप लोगों को ईजिली देखने को मिल जाते हैं। हिकल जैसे कंपनी की बात करें, ये भी शेयर मार्केट में आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, राइट। थर्मैक्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये सारे बड़े-बड़े नाम हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। अभी वोल्टास जैसी कंपनी, पिरामल जैसी कंपनी, अरबिंदो फार्मा की बात करें, किर्लोस्कर, अ, इंजीनियरिंग की अगर हम लोग बात करें तो ये सारे हम लोगों को इनके क्लाइंट्स देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, जो कि इनका वन ऑफ द हम कह सकते हैं एक अच्छा एडवांटेज देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो जो इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हैं आपको पता ही है, ये सारी पॉइंट्स को मैं ऑलरेडी यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे कवर करके यहाँ पे रखा हुआ था कि क्लाइंट बेस जो भी छोटी कंपनी होती है उनमें अगर अच्छे क्लाइंट्स रहते हैं एंड बाकी के भी पैरामीटर्स देखने होते हैं तो थोड़ा सा हम उन कंपनीज के बारे में अच्छा खासा स्टडी करते हैं। यशो इंडस्ट्री को भी हम लोगों ने उसी प्रकार से स्टडी किया था। सो, इसी कंपनी की अगर हम लोग बात करें जो पीडीएफ उन्होंने अपलोड किया है तो आप देख सकते हो कि उन्होंने ही बताया कि जो लिथियम बैटरी सेक्टर है उसमें स्ट्रॉन्ग अपॉर्चुनिटी बनती हुई देखने को मिल रही है। प्लस आत्मनिर्भर भारत का नारा यहाँ पे लग चुका है। प्लस उसी के साथ साथ सरकार की अगर हम लोग बात करें तो इसी सेक्टर को एक्सेलरेट करने के लिए पीएलआई स्कीम का भी अनाउंसमेंट सरकार ने ऑलरेडी करके यहाँ पे रखा हुआ है, राइट। तो इसका भी फायदा वो यहाँ पे उठाने वाले हैं। एंड उन्हीं के अगर हम लोग फोरकास्टिंग की बात करें तो ये देखिए लिथियम आयन बैटरीज की उन्होंने बात की है। एंड बैटरी सेल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, तो ये जो मार्केट है उन्होंने एस्टिमेट किया है कि इंडियन मार्केट का जो डिमांड है इसी सेक्टर से रिलेटेड कितना ग्रो होने वाला है। तो आप देख सकते हैं अभी 2023 में हम लोग देखने को मिल रहे हैं तो 15 के आसपास इसका डेटा हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो कि 2030 में 160 तक चला जाएगा। इसका अर्थ क्या है कि 10x मार्केट हम लोग को आने वाले समय में 7 साल में ये मार्केट 10 गुना बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। कौन सा? लिथियम सेल वाला। एंड इसी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये जो कंपनी है न्यूजन केमिकल, वो इस सेक्टर का फ़ायदा यहाँ पे उठाना चाहती है, ग्रोइंग सेक्टर का फ़ायदा यहाँ पे उठाना चाहती है। एंड मित्सुबिशी के साथ उन्होंने PRTNERSHIP यहाँ पे किए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ये आने वाले समय में अगर इनको और ग्रो करना है तो शायद से और भी अलग-अलग एग्रीमेंट यहाँ पे कर सकते हैं, उसकी भी पॉसिबिलिटी हम लोग को देखने को मिल रही है। बट इतना हम कह सकते हैं दोस्तों कि ये एक ग्रोइंग सेक्टर है जो कि आप देख सकते हो ईजिली हम लोग को इस ग्राफ के माध्यम से पता यहाँ पे चल जाता है। सो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे, पैरामीटर्स थे, सारे मैंने कवर कर लिए। अगर आप चाहो तो इस कंपनी को जरूर स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ, ये मेरे साइड से कोई डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं होता है दोस्तों, मैं सिखाने की कोशिश आपको करता हूँ। कंपनी की बैलेंस शीट पढ़ लेना, रिजर्व्स देख लेना। पहले 30 करोड़ थे, अभी 400 करोड़ हो गए। कर्जे की बात करें तो कर्जा है क्या, लॉन्ग टर्म बोरिंग, तो आप देख सकते हो thirty eight, fifty, thirty, एक सौ सोलह, एक सौ इक्कीस। यस, कर्जा यहाँ पे लगातार बढ़ते भी जा रहा है, बट कंपनी खुद को एक्सपांड करना चाहती है, कैपेक्स करना चाहती है, तो कर्जा तो अभी लेना ही पड़ेगा। मतलब इतनी छोटी कंपनी, इनके पास कहाँ से कैश आएगा। 70 के आसपास हम लोग को शॉर्ट टर्म बोरिंग भी देखने को मिल रहा है। And cash and cash equivalent की क्या हालत है, 45 सीआर के आसपास कैश देखने को मिल रहा है। तो कंपनी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बहुत ही छोटी कंपनी, ये तो मतलब अभी जस्ट smallcap है, हम लोगों ने इसको पहले ट्रैक किया था तब ये मतलब बहुत ही माइक्रो कैप था, right. Micro cap, nano cap आप बोल सकते हैं, सेम, अ, यशो इंडस्ट्री एंड, अ, इसकी अगर हम लोग बात करें तो इसको दोनों को एक साथ यहाँ पे कवर किया था। सो आप देख सकते हैं, देखिए इसी कंपनी के बारे में लिखा हुआ है 1991 से ये काम कर रही है। अ, उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो देखो एग्रीकल्चर केमिकल की बात करें, देन फार्मा की अगर बात करें, इंजीनियरिंग की बात करें, तो ये अभी मैंने आप लोगों को बता दिया कि कहाँ से ये डेटा यहाँ पे मिल जाता है। सो ज़रूर इस कंपनी को आप चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। केमिकल सेक्टर में यहाँ पे फिलहाल काम कर रही है। एंड कंपनी का पीएनएल देखिए बहुत छोटा रहेगा दोस्तों, ये देखिए केवल 2 करोड़, 3 करोड़, 4 करोड़, देन ऐसा करते करते 5-6 करोड़ करते करते 30, 40, 51। तो कंपनी के लिए सबसे बड़ा रिस्क क्या है कि थोड़ा सा भी क्लाइंट इधर उधर हुआ एंड अगर कंपनी को कोई बड़ा ऑर्डर नहीं मिला तो कंपनी फटाक से बड़ा 40-50% का करेक्शन भी दिखा सकती है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को पता होनी चाहिए। अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कंपनी का नाम अरे नियोजन केमिकल हमने तो पढ़ा है, छोड़ो, एंड जाके ब्लाइंडली निवेश करेंगे एंड बाद में कंपनी 30-40% नीचे आएगी, फिर स्टडी करना स्टार्ट करेंगे, उसका कोई फायदा नहीं। ये पहले स्टडी कीजिए। और ये रिस्क हमेशा रहेगा दोस्तों, ये छोटे-छोटे साइज़ की कंपनीज है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अगर हम लोग देखेंगे तो कितना है, 60% प्रमोटर के पास है, एफआईएस के पास 4% के आसपास, डीआईएस की बात करूँ तो 18%, पब्लिक की बात करें तो 16-17% के आसपास। तो कुल मिला के स्टोरी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो नियोजन केमिकल एक इंटरेस्टिंग स्टॉक जरूर नजर आ रहा है। ब्लाइंडली जाके निवेश नहीं कर रहा है, मैंने आपको बताया सबसे बेस्ट फॉर्मूला ये होता है कि कभी भी कंपनी के क्वार्टरली नियरेस्ट जो नंबर होते हैं उनको देख के आपने डिसीजन लेना होता है, राइट। एंड इमोशनली होकर डिसीजन नहीं लेना होता है कि लग रहा है मुझे करके, नहीं, इसको प्रॉपरली स्टडी कीजिए। एंड ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो बातें कर रहे हैं ना, इसका जो कॉन्ट्रीब्यूशन है इस पर्टिकुलर इंटर जो उनका रेवेन्यू है उसमें बहुत ही कम है, क्योंकि ये फार्मा उसी के साथ साथ एग्रोकेमिकल इंजीनियरिंग उन्हीं में उनका अभी ज़्यादा योगदान देखने को मिल रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल में तो जस्ट उन्होंने शुरुआत की है, तो वहाँ से उनकी आमदनी होगी, स्टिल वो जो रेवेन्यू रहेगा उसमें उनका कंट्रीब्यूशन कितना होगा परसेंटेज वाइज वो देखने वाली बात रहेगी, राइट। तो ये भी एक पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड ये कंपोनेंट अच्छा लगा इसलिए मैंने खरीद लिया, बट कंपनी मैक्सिमम अब जैसे कि आपको पता है 52% फार्मा से आता है इनका, तो ये भी फैक्टर आप लोगों को पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आप लोगों ने अच्छी तरीके से स्टडी यहाँ पे करनी चाहिए। सो आशा करता हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स थे, रिस्क रिवॉर्ड, सारी चीज़ों को यहाँ पे मैंने डिटेल में कवर कर लिया। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारी लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।